हेलो नमस्कार, जय हिंद। रेलवे में rpf si और कांस्टेबल की बड़ी भर्ती आ चुकी है। इसके संबंध में नोटिफिकेशन के बाद एक और बड़ा बदलाव किया गया है। क्या बदलाव किया गया इसके संदर्भ में बात करेंगे, और इससे पहले इसका syllabus क्या होगा, सैलरी क्या मिलने वाली है, योग्यता और एग्जाम पैटर्न इत्यादि चीज़ों के बारे में आपके सामने डिस्क्राइब कर देते हैं। उसके बाद बात करते हैं बड़ा बदलाव इसमें क्या होने हो हुआ है। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। जिसके लिए आवेदन जमा करने की तिथि पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस रखा गई है। पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस से चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस तक रखी गई है। इसके बाद चौदह पाँच के बाद पंद्रह से चौबीस पाँच तक इसमें संशोधन कर पाएंगे, अगर संशोधन है तो। देखिए इसमें उपनिरीक्षक या सब इंस्पेक्टर पद की पोस्ट है जिसे जिसमें सिक्स लेवल का वेतनमान है। लेवल सिक्स पर पैंतीस हज़ार चार सौ प्रारंभिक वेतन होगा। एज लिमिट की बात करें तो बीस से अट्ठाईस साल एज लिमिट होगी, जिसके लिए चार सौ बावन पोस्ट होगी। और सभी प्रकार के कैटेगरी में तीन वर्ष की छूट दे दी जाएगी कोविड नाइन्टीन के चलते। कोविड नाइन्टीन के चलते तीन प्रकार तीन वर्ष की छूट सभी कैटेगरीज को दी जाएगी। ये आयु जो है एक सात दो हज़ार चौबीस को बीस से अट्ठाईस वर्ष की जो आयु एक सात दो हज़ार चौबीस को काउंट की जाएगी। पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस से लेकर चौबीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक इसमें संशोधन कर पाएंगे, जिसके लिए प्रत्येक अवसर के लिए जितनी बार संशोधन करेंगे उतनी बार के लिए ढाई सौ रुपये का पेमेंट आपको करना पड़ेगा। ईमेल अब आईडी और मोबाइल नंबर में संशोधन नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसको ध्यान से भरना होगा आपको। इस चयन के लिए एक से अधिक आवेदन नहीं कर सकते। अगर एक से आवेदन अधिक आवेदन करेंगे तो आपका आवेदन कैंसिल किया जा सकता है, रद्द किया जा सकता है। तो इसलिए आप एक ही आवेदन करेंगे। जिन उम्मीदवारों को भारत सरकार या राज्य सरकार या पीयूसी या किसी अन्य संगठन द्वारा सेवा से बर्खास्त किया गया या एक बार जो है कि टर्मिनेट कर दिया गया है, उस इस आवेदन को नहीं कर सकते हैं। अगर करेंगे तो फिर पता चलने के बाद उचित कार्रवाई भी होगी। आयु सीमा हमने बताया <clears throat> एक सात दो हज़ार चौबीस को काउंट की जाएगी, जो बीस से पच्चीस वर्ष उम्र होगी सामान्यतः, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण तीन वर्ष छूट दे दी जाएगी, तो बीस से अट्ठाईस वर्ष जो है कि आपकी उम्र हो जाएगी सबके लिए बीस से अट्ठाईस वर्ष। उसके बाद छूट भी मिलेगी। इसके बाद अनुसूचित जाति एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष की छूट भी मिलेगी ऊपरी आयु में। ओबीसी के नॉन क्रीमी लेयर को तीन वर्ष की छूट मिलेगी। भूतपूर्व सैनिक हैं अगर आप, तो भूतपूर्व सैनिक में अनारक्षित या ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो तीन वर्ष की छूट। भूतपूर्व सैनिक ही ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो छः वर्ष की छूट, और भूतपूर्व सैनिक ही एस सी एस टी में आते हैं तो आठ वर्ष की छूट। विधवा तलाकशुदा के लिए दो वर्ष अनारक्षित में या ई डब्ल्यू एस में, ओबीसी में पाँच वर्ष और एस सी एस टी में सात वर्ष की छूट दी जाएगी। इसके अलावा अगर केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं, भूतपूर्व सैनिक को छोड़कर अन्य कर्मचारी हैं, अन्य प्रकार के कर्मचारी हैं केंद्र सरकार के, और कम से कम तीन साल की सेवाएं आप दे चुके हैं तो आप आपको छूट दे दी जाएगी ऊपरी आयु में। अनारक्षित ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो पाँच वर्ष, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी में आते हैं तो आठ वर्ष या एससी एसटी में आते हैं तो दस वर्ष की छूट दे दी जाएगी आपको। देखिए जन्मतिथि की बात करें तो जो लोग भरेंगे, हमने बताया बीस से अट्ठाईस वर्ष इनकी आयु है। <clears throat> जन्मतिथि जो है कि एक सात दो हज़ार चौबीस के बाद की नहीं होनी चाहिए, सभी सभी के लिए, ये सभी के लिए एक सात दो हज़ार चौबीस के बाद की नहीं होनी चाहिए, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो। एक सात दो हज़ार चौबीस से बाद की जन्मतिथि नहीं होनी चाहिए। ऊपरी जन्मतिथि की बात करें तो ऊपरी जन्मतिथि में अनारक्षित ईडब्ल्यूएस के लिए दो सात दो उन्नीस सौ छियानवे से पहले का नहीं होना चाहिए। अपी क्रिमिनल यानी कि ओबीसी की नॉन क्रिमिलियर में दो सात उन्नीस सौ तिरानवे से पहले का नहीं होना चाहिए और एस सी एस टी में दो सात उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले का जन्मतिथि नहीं होना चाहिए। ये छूट को छोड़कर है। देखिए आवेदन शुल्क की बात किया जाए तो सभी उम्मीदवारों के लिए पाँच सौ रुपये का शुल्क पाँच सौ रुपये का शुल्क देना होगा और एस सी एस टी के उम्मीदवारों को या महिला को या भूतपूर्व सैनिक को या अल्पसंख्यक को या ईडब्ल्यूएस को, इन सभी को दो सौ पचास रुपये का शुल्क देना पड़ेगा। देखिए इनमें से जो जो पाँच सौ रुपये का शुल्क दे रहे हैं वो पहला स्टेज जब दे लेंगे, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट दे लेंगे, तो एग्जाम देने के बाद उनका चार सौ रुपये वापस कर दिया जाएगा। और जो ढाई सौ रुपये का शुल्क दे रहे हैं, एग्जाम देने के बाद उनका पूरा का पूरा ढाई सौ वापस कर दिया जाएगा। लेकिन ये तभी वापस किया जाएगा जब सी बी टी वन में आप उपस्थित होंगे। अगर गलती से भी सी बी टी वन का एग्जाम नहीं दे पाए हैं तो आपको पैसे वापस नहीं किए जाएंगे। इसके लिए आपको पैसे वापस के लिए बैंक का नाम, खाता धारक संख्या का नाम, खाता संख्या और एफएससी कोड आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। आवेदन शुल्क में ही उसी में प्रोवाइड करना पड़ेगा। देखिए भूतपूर्व सैनिक को 10 परसेंट क्षैतिज आरक्षण दिया जाएगा, अर्थात सीटें क्षैतिज आरक्षण का मतलब कि सीटें काट ली जाएगी 10 परसेंट और वो केवल भूतपूर्व सैनिक के लिए आरक्षित कर दी जाएगी। जैसे चार सौ बावन अगर टोटल पोस्ट हैं चार सौ बावन, तो चार सौ बावन का दस परसेंट पैंतालीस दशमलव दो होगा, तो पैंतालीस सीटें काट ली जाएगी, पैंतालीस सीटें भूतपूर्व सैनिक को दे दी जाएगी। भूतपूर्व सैनिकों के लिए लैंगिक आधार पर आरक्षण नहीं मिलेगा, अर्थात मेल और फीमेल के अलग अलग नहीं होगा, सब एक ही में होगा। किसी भी सरकार में, चाहे राज्य सरकार में चाहे केंद्र सरकार में, जो व्यक्ति, जो अभ्यर्थी किसी भी सरकार में नौकरी करते हैं, सर्विस करते हैं, उनको एनओसी लेना होगा, प्रमाण एनओसी प्रमाण पत्र लेना होगा उस समय जब डीवी होगा। बाकी पहले से परमिशन लेकर रखना होगा, जब डीवी होगा तो उसे दिखाना होगा। तीन प्रक्रिया में होगा। पहला प्रोसेस होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी होगा। सेकंड स्टेज में पीईटी पीएमटी होगा, physical efficiency test, physical मेजरमेंट टेस्ट, और तीसरे में डीबी होगा, दस्तावेज सत्यापन होगा। स्नातक स्तर, परीक्षा का स्तर जो है स्नातक स्तर का होगा, क्योंकि एलिजिबिलिटी भी स्नातक है इसके लिए, तो स्नातक स्तर का होगा। कुल अवधि 90 मिनट होगा और 120 प्रश्न होंगे। 120 प्रश्न के लिए 90 मिनट आपको दिए जाएंगे। एक प्रश्न के लिए एक अंक और गलत प्रश्न के लिए एक बटा तीन निगेटिव की जाएगी। जो प्रश्न आप टच ही नहीं करेंगे उसके लिए कोई निगेटिव नहीं होगी। नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होगी, क्योंकि एक से अधिक स्टेज में होगा तो, और एक से अधिक स्टेज में होगा तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होगी, तो नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस होगा। You R, E W S और ओ बी सी के लिए 35% कम से कम लाना अनिवार्य है। अगर आप जनरल हैं अथवा ई डब्ल्यू एस हैं अथवा O B C non creamy layer हैं तो कम से कम 35% फर्स्ट स्टेज में कम से कम 35% लेकर आएंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे, वरना वहीं फेल कर दिए जाएंगे। और अगर आप एस सी एस टी हैं तो कम से कम 30% फर्स्ट स्टेज में कम से कम 30% लेकर आएंगे, अन्यथा वहीं फेल कर दिए जाएंगे। अंक गणित, इसमें इसका syllabus क्या होगा देखिए, मैथ होगा, 35 मार्क का मैथ होगा, जिसमें नंबर सिस्टम, संख्या प्रणाली, पूर्ण संख्या, दशमलव और भिन्न और संख्याओं के बीच संबंध, मौलिक अंकगणितीय संचालन, प्रतिशत, अनुपात, समानुपात, औसत, ब्याज, लाभ, हानि, छूट, तालिकाओं, रेखांकन का उपयोग, क्षेत्र मिति, समय, दूरी इत्यादि से प्रश्न पूछे जाएंगे। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग 35 अंक का होगा रीजनिंग, जिसमें एनालॉजी, समानता और अंतर, स्थानिक दृश्य, स्थानिक अभिविन्यास, समस्या समाधान, विश्लेषण, निर्णय, निर्णय लेने में प्रश्न, निर्णय स्मृति, भेदभावपूर्ण अवलोकन, संबंध, अवधारणाएं, अंकगणितीय तर्क, मौखिक और चित्रा चित्र वर्गीकरण, अंकगणितीय संख्या श्रृंखला, गैर श्रृंखला, मौखिक श्रृंखला, कोडिंग डिकोडिंग, कथन निष्कर्ष, साइलोजिक्स आदि से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके बाद 50 अंक का सामान्य जागरूकता अर्थात जीएस होगा, जिसमें इसके प्रश्नों का उद्देश्य उम्मीदवारों के आसपास के पर्यावरण समाज के लिए अनुप्रयोग के बारे में सामान्य जागरूकता का परीक्षण करना होगा और इसमें वर्तमान घटनाओं अर्थात करंट अफेयर्स, ज्ञान रोजमर्रा के अवलोकन अनुभव के ऐसे मामलों का परीक्षण करने के लिए जिसकी जिसमें किसी भी शिक्षित व्यक्ति से उम्मीद की जा सकती है। परीक्षण में भारतीय इतिहास, कला और संस्कृति, भूगोल, अर्थशास्त्र, सामान्य राजनीति, भारतीय संविधान, खेल, सामान्य विज्ञान आदि से संबंधित प्रश्न <clears throat> मिलेंगे। उसके बाद सेकेंड स्टेज में जाएंगे पीई पीएमटी के लिए। इसमें जितनी भी सीटें हैं, यानी कि चार सौ बावन सीटें हैं, तो चार सौ बावन का दस परसेंट, दस गुना जो है कि सेकेंड स्टेज के लिए जाएगा, यानी कि 4520 लोग सेकेंड स्टेज के लिए जाएंगे। भूतपूर्व सैनिकों को पीईटी से छूट दी जाएगी। जो भूतपूर्व सैनिक है, ई एम, ई एस एम है, उनको पीईटी से छूट दे दी जाएगी। पीईटी नहीं दे, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट अर्थात दौड़ और इत्यादि नहीं देना पड़ेगा, दौड़, लंबी कूद सब नहीं देना पड़ेगा, लेकिन उन्हें पीएमटी देना पड़ेगा अर्थात फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट देना पड़ेगा। उनकी लंबाई चेक की जाएगी, उनका सीना चेक किया जाएगा।
पीटी के लिए मानदंड क्या है? देखिए यहाँ पीटी के लिए मानदंड क्या है? पीटी मतलब फ़िज़िकल एफिशिएंसी टेस्ट। ये पीटी के लिए मानदंड है कि 1600 मीटर की दौड़ 6 मिनट 30 सेकंड में कंप्लीट करनी होगी मेल के लिए, और फीमेल में, फीमेल के लिए 800 मीटर की दौड़ 4 मिनट में कंप्लीट करनी होगी। लंबी कूद मेल के लिए 12 फीट और फीमेल के लिए 9 फीट। ऊँची कूद तीन मेल के लिए तीन फीट नौ इंच और फीमेल के लिए तीन फीट। ये पीटी होगा। पीएमटी क्या होगा? पीएमटी में U R E W S O B C के लिए ऊंचाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होगा और एस सी एस टी के लिए यही ऊंचाई 60 सेंटीमीटर हो जाएगा 160 सेंटीमीटर। पुरुष में, महिला में यही एक सौ पैंसठ जो है एक सौ सत्तावन हो जाएगा और एक सौ साठ जो है एक सौ बावन हो जाएगा। जो है कि <clears throat> उसके बाद छाती जो है कि सेंटीमीटर में, यानी कि सीना जब मेज़रमेंट किया जाएगा तो 80 से 85 के बीच मेज़रमेंट किया जाएगा। 80 से 85 के बीच, यानी कि 80 सेंटीमीटर से फुलाने के साथ 5 सेंटीमीटर चाहिए, यानी कि 85 सेंटीमीटर। यही एस सी एस टी के लिए छिहत्तर पॉइंट टू सेंटीमीटर से इक्यासी पॉइंट टू सेंटीमीटर, ये महिला में लागू नहीं होता है। गढ़वाली, गोरखाओं, मराठाओं, डोगरा, कुमायूनी और सरकार द्वारा विनिर्दिष्ट अन्य श्रेणी के लिए पुरुष की ऊंचाई एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, महिला की एक सौ पचपन सेंटीमीटर। अविस्तारित और सीना की लंबाई 80 से पचासी सेंटीमीटर यहाँ भी होगी, महिला में लागू नहीं होगी, केवल पुरुष में लागू होगी। देखिए जो 1600 मीटर अथवा 800 मीटर, 1600 मीटर मेल के लिए, 800 मीटर फीमेल के लिए जो दौड़ है, रनिंग है, उसके लिए केवल एक ही अवसर दिया जाएगा, एक ही बार में आपको क्वालिफाई करना होगा। बाकी जो है ऊँची कूद और लंबी कूद, बाकी जो है ये लंबी कूद और ऊँची कूद, इनके लिए दो दो अवसर आपको दिए जाएँगे। पहला बार में फेल हो जाता है, सेकंड अवसर फिर दिया जाएगा उसी समय, तो दो अवसर आपको इनके लिए दिए जाएँगे। पीटी पीएमटी उत्तीर्ण करना है, कोई अंक नहीं दिया जाएगा। पीटी पीटी और पीएमटी के लिए एक क्वालिफाइंग होगा, इसके लिए कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको। इसके पहले मैंने बता दिया लेवल सिक्स का उपनिरीक्षक पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर। लेवल सिक्स का जो है कि वेतनमान है पैंतीस हज़ार चार सौ प्रारंभिक वेतनमान होगा। विकलांग व्यक्तियों के लिए कोई सीट नहीं है इसमें, विकलांग के लिए कोई सीट नहीं है। और योग्यता, न्यूनतम योग्यता स्नातक अर्थात ग्रेजुएशन चाहिए न्यूनतम योग्यता। इसके लिए तीन सौ चौरासी पोस्ट हैं पुरुष के लिए और महिला के लिए अड़सठ पोस्ट हैं। बाकी भूतपूर्व सैनिक के लिए पैंतालीस पोस्ट हैं, तीनों के लिए अलग अलग पोस्ट आप यहाँ देख सकते हैं। बाकी कांस्टेबल के लिए जो है rpf constable के, ये आरपीएफ सब इंस्पेक्टर के लिए हमने बताया जो विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार चौबीस था। rpf constable के लिए जो विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार चौबीस है उसके लिए सभी चीज़ें वैसे ही लागू होगी, थोड़ा सा चेंज जहाँ जहाँ होगा रहा मैं बता दे रहा हूँ आपको। सब डेट सेट वहीं होंगे, डेट वहीं होंगे, एज वहीं होंगे, बस कांस्टेबल के लेवल सिक्स हो जाएगा, वहाँ लेवल सिक्स था, यहाँ लेवल थ्री हो जाएगा, इक्कीस हज़ार सात सौ हो जाएगा, लेवल थ्री हो जाएगा। इसके लिए एक अठारह से अट्ठाईस वर्ष पोस्ट हो जाएगी और रिक्तियों की संख्या चार हज़ार दो सौ आठ हो जाएगी। आयु में तीन वर्ष छूट सबको मिलेगी कोविड नाइन्टीन वाला।
इसमें अपीयरिंग नहीं, अपीयरिंग को अलाउ नहीं किया जाएगा, अर्थात जो लोग पास हो गए हैं वही लोग इसमें आ जाएंगे। जो लोग अभी मार्कशीट आने वाला है जिनका, वो लोग इसमें नहीं आवेदन कर सकते हैं। एक सात दो हज़ार चौबीस की आयु 18 से 28 वर्ष काउंट की जाएगी। उसकी 21 से 28 वर्ष थी, इसकी 18 से। इसमें वही चीज़ होगी, 10 गुना सेकेंड स्टेज में भेजा जाएगा। फर्स्ट स्टेज में एक बटा तीन ऋणात्मक अंकन होगा, एक अंक होगा सही अंक के लिए, वही चीज़ें हैं सब। सामान्य आयु 18 से 25 होती है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण 3 वर्ष जो छूट मिल रही है उसके कारण 18 से 28 वर्ष हो जाएगी। बाकी इसके आगे छूट दे दी जाएगी आयु में, जिनको जिस प्रकार जितना चाहिए। एस सी एस टी अनुसूचित के लिए 5 वर्ष, ओबीसी नॉन क्रिमिनल के लिए 3 वर्ष, भूतपूर्व सैनिक के लिए 3 वर्ष, 6 वर्ष, 8 वर्ष, वहीं पिछला वाला जो हमने बताया सब इंस्पेक्टर वाला, वहीं सब इसमें भी लागू होगा। इसके लिए जन्मतिथियाँ जो है, आपकी जन्मतिथि एक सात दो नहीं दो हज़ार छः से बाद का नहीं होना चाहिए, ये निचली जन्मतिथि है। हालांकि जो दोनों तिथियां इसमें शामिल है। और <clears throat> अनारक्षित ओ ओ बी एस, अनारक्षित और ई डब्ल्यू एस के लिए ऊपरी आयु दो सात उन्नीस सौ छियानवे के पहले का नहीं होना चाहिए। ओबीसी नॉन क्रिमिनल के लिए दो सात उन्नीस सौ तिरानवे से पहले का नहीं होना चाहिए। एस सी एस टी के लिए दो सात उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले का नहीं होना चाहिए। पीटी पीएमटी के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़ा सा पीटी पीएमटी चेंज होगा। पीटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, इसमें दौड़ जो होता है पाँच सोलह सौ मीटर की दौड़ पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड पास करनी होगी पुरुष के लिए। महिला के लिए 800 मीटर की दौड़ तीन मिनट चालीस सेकंड पास करनी होगी। लंबी कूद चौदह फीट पुरुष के लिए, महिला के लिए नौ फीट, और ऊंची कूद पुरुष के लिए चार फीट और महिला के लिए तीन फीट। पीएमटी अर्थात फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं you R, E W S और ओबीसी के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, महिला के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, एस टी एस टी के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर पुरुष के लिए, महिला के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। <clears throat> सीना 80 से पचासी और एस सी एस टी के लिए छिहत्तर पॉइंट टू से इक्यासी पॉइंट फोर, वही वाली बात है, फीमेल में लागू नहीं होती है। बाकी गढ़वाली, गोरखा, मराठा, डोगरे, कुमायूं और अन्य के लिए एक सौ तिरसठ से एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर मेल में, फीमेल में 155 सेंटीमीटर ऊंचाई है। बाकी सीना 80 से पचासी वही होगा केवल मेल के लिए। वही बात, दौड़ में एक चांस दिया जाएगा, बाकी में दो दो चांस दिए जाएंगे। देखिए इसमें भी विकलांग के लिए कोई पोस्ट नहीं होगा, बाकी लेवल थ्री की वैकेंसी है जिसके लिए एलिजिबिलिटी टेंथ पास होगी। इसमें पोस्ट की बात करें तो पुरुष के लिए पैंतीस सौ सतहत्तर, तीन हज़ार पाँच सौ सतहत्तर पोस्ट है, महिला के लिए छः सौ इकतीस पोस्ट है और भूतपूर्व सैनिक के लिए चार सौ बीस पोस्ट है।